आज की वीडियो में हम बात करेंगे Perianal Ultrasound के बारे में। हम जानेंगे ये क्या होता है और इसमें क्या-क्या आता है और इसकी रिपोर्ट को कैसे पढ़ा जाता है। देखिए, पेरी मीन्स होता है आसपास और एनल मीन्स होता है एनस या फिर मलद्वार। तो मलद्वार के आसपास का जो हम अल्ट्रासाउंड करते हैं उसे हम Perianal Ultrasound कहते हैं। तो पहले हम जान लेते हैं कि ये अल्ट्रासाउंड क्यों कराया जाता है या फिर इस अल्ट्रासाउंड के द्वारा किस-किस बीमारी का पता लगाया जाता है। तो इसके द्वारा हेमरॉइड, जिसे कि हम आम भाषा में piles या फिर बवासीर भी बोल देते हैं, Fissure यानी कि दरार पड़ जाना या फिर कट जाना, फिस्टुला मीन्स भगंदर, sinus and perianal abscess जिसे कि हम आम भाषा में फोड़ा भी बोल देते हैं। तो इन सभी बीमारियों का इस अल्ट्रासाउंड के द्वारा पता लगाया जाता है। तो पहले हम इन सभी बीमारियों के बारे में जान लेते हैं कि इन बीमारियों के क्या मतलब होते हैं। तो पहली बीमारी यहाँ पर है हेमरॉइड, जिसे कि हम आम भाषा में बवासीर या फिर piles बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो मलद्वार होता है, मलद्वार के अंदर जो खून की नलिकाएं होती हैं वो फूल जाती हैं या फिर स्वेल हो जाती है, जिससे वहाँ पर कभी-कभी ब्लीडिंग भी हो सकती है। तो piles दो तरह का होता है, एक होता है इंटरनल piles, यानी कि यदि ये piles मलद्वार के अंदर होता है तो उसे हम इंटरनल piles बोलते हैं, और यदि ये मलद्वार के बाहर होता है, बाहर की तरफ होता है, तो उसे हम एक्सटर्नल piles बोलते हैं। ये एक्सटर्नल piles है। और इसके बाद यहाँ पर है Fissure, fistula and sinus. तो इन तीनों में क्या डिफरेंस होता है? जो Fissure होता है इसमें क्या होता है, मल द्वार में कोई कट लग जाता है या फिर वो कहीं से कट जाता है तो उसे हम Fissure बोलते हैं, यानी कि टीयर या फिर कट जाना। Then fistula, इसमें क्या होता है, इसमें एक टनल बन जाती है, यानी कि एक आर पार रास्ता बन जाता है, जैसे कि हम आगे इमेज में समझेंगे। इसके बाद यहाँ पर साइनस, तो ये भी एक तरह का टनल होता है, लेकिन ये एक ब्लाइंड टनल होता है। ब्लाइंड टनल मीन्स एक तरफ से बंद रास्ता। तो इस इमेज से हम इसे समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हमने जाना था Fissure। तो Fissure में हमने देखा था जो एनल कैनाल होती है या फिर मल द्वार होता है वो कहीं से कट जाता है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एनल कैनाल दो जगह से कट चुकी है, जिसे कि हम Fissure बोलते हैं। इसके बाद हमने बात की थी फिस्टुला की। तो फिस्टुला क्या होता है, एक टनल होती है, यानी कि एक आर पार रास्ता होता है। तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक एक आर पार रास्ता बन चुका है, जिसे कि हम फिस्टुला या फिर भगंदर बोल देते हैं। इसके अलावा एक होता है एनल एब्सेस या फिर एनल में फोड़ा या फिर मवाद भर जाना। तो आप देख पा रहे हैं जो ये रास्ता है इसमें यहाँ बीच में एक एब्सेस या फिर फोड़ा हो चुका है। तो कई बार जब फिस्टुला हो जाता है तो उसमें एब्सेस या फिर फोड़ा भी बन सकता है। तो यह जो फिस्टुला होता है ये कई प्रकार का होता है। यदि यह बिल्कुल मल द्वार के पास में होता है तो उसे हम सब म्यूकोसल फिस्टुला बोलते हैं। यदि ये काफ़ी बाहर की तरफ होता है तो उसे हम एक्स्ट्रा स्फिंक्टेरिक फिस्टुला बोलते हैं। तो इनके इलाज भी इनकी लोकेशन के अकॉर्डिंग अलग-अलग हो सकते हैं। अब हम जान लेते हैं कि साइनस क्या होता है, क्योंकि कई बार आपको अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में साइनस वर्ड भी देखने को मिलेगा। तो जो बी डायग्राम है इसमें आप देख पा रहे हैं जो रास्ता है वो पूरी तरह से ओपन हो चुका है, यानी कि यहाँ से आ रहा है और इसमें पूरी तरह से खुल चुका है। तो ये होता है फिस्टुला, ये फिस्टुला का डायग्राम है। यदि यह रास्ता पूरी तरह से नहीं खुलता या फिर एक तरफ से बंद रहता है तो उसे हम साइनस बोलते हैं। तो ये साइनस है। तो आप इसे समझ पाएंगे कि एक तरफ से बंद रास्ते को हम साइनस बोलते हैं।
और यदि इस रास्ते में कहीं पर मवाद भर जाती है या फिर फोड़ा हो जाता है तो उसे हम पेरी एनल एब्सेस बोलते हैं। ये भी आपको कई बार अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में देखने को मिल सकता है। अब हम समझ लेते हैं कि हम अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट को कैसे पढ़ते हैं। देखिए, जब भी आप पेरी एनल अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट देखते हैं तो उसमें आपको कुछ वर्ड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि ten o'clock, nine o'clock, five o'clock. तो ये सब क्या होता है, पहले हम इसे समझ लेते हैं। देखिए, जब भी पेरी एनल अल्ट्रासाउंड किया जाता है तो उसकी लोकेशन को हम एक क्लॉक या फिर घड़ी की तरह डिफाइन करते हैं। मान लीजिए किसी को प्रॉब्लम एनस के नीचे की तरफ है, इस जगह है, तो उसे हम सिक्स ओ क्लॉक अल्ट्रासाउंड में शो करेंगे। यदि किसी को प्रॉब्लम ऊपर की तरफ है तो उसे हम ट्वेल्व ओ क्लॉक अल्ट्रासाउंड में शो करेंगे। यदि किसी को प्रॉब्लम जो है वो उसके लेफ्ट साइड में है तो उसे हम नाइन ओ क्लॉक शो करेंगे, और यदि किसी को राइट साइड में है तो उसे हम थ्री ओ क्लॉक शो करेंगे। इसी तरह से यदि प्रॉब्लम ट्वेल्व और थ्री के बीच में होती है, यानी कि इस जगह होती है तो वो वन टू हो सकती है, या फिर इस जगह पर होती है तो वो फोर और फाइव हो सकती है। तो इस तरह से हम जान पाते हैं कि जो प्रॉब्लम है या फिर फिस्टुला है या फिर Fissure है वो किस लोकेशन पे है और वो किस डायरेक्शन में है। तो एग्जाम्पल के लिए हमारे सामने एक अल्ट्रासाउंड की इमेज है जिसमें किसी व्यक्ति को फिस्टुला हो चुका है। तो इसमें घड़ी के अनुसार उसकी लोकेशन दी हुई है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है आई ओ मीन्स इंटरनल ओपनिंग और ई ओ है मीन्स एक्सटर्नल ओपनिंग। तो यहाँ पे है ट्वेल्व ओ क्लॉक, यानी कि ऊपर की तरफ इस जगह से इसकी ओपनिंग स्टार्ट हुई है, and ten o'clock, ten o'clock पर इसकी ओपनिंग इस जगह पर ख़त्म हुई है। तो जो इसकी फिस्टुला की लोकेशन है उसे हम इस तरह से समझ पाएंगे। यह दूसरी इमेज है जिसमें फिस्टुला की लोकेशन जो है वो सिक्स ओ क्लॉक पर है, यानी कि जो उसकी स्टार्टिंग हुई है वो नीचे से स्टार्ट हुई है, यानी कि जहाँ पर घड़ी की छः बजे की सुई होती है उस जगह से स्टार्ट हुई है और चार बजे की सुई जहाँ पर रुकती है उस जगह पर ख़त्म हुई है। तो इस तरह से हम जान पाएंगे कि फिस्टुला की लोकेशन क्या है। तो यहाँ पर हमारे सामने कुछ अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट है जिन्हें हम समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है there is a well defined hypoechoic blind sinus. तो यहाँ पे क्या है, ब्लाइंड साइनस, यानी कि एक तरफ से बंद रास्ता। तो उसकी लोकेशन क्या है, उसकी लोकेशन है सिक्स ओ क्लॉक पोजीशन, यानी कि वो एनस के नीचे की तरफ है, इस तरफ है। In perianal region no internal opening in anal canal, यानी कि इंटरनल कोई भी ओपनिंग नहीं है, मीन्स ये एक साइनस यानी कि एक तरफ से बंद रास्ता है। इसकी यहाँ पर लेंथ दी हुई है और इसकी विद यानी कि इसकी मोटाई दी हुई है। तो यहाँ पर क्या है, likely low perianal blind sinus tract, यानी कि ये नीचे की तरफ का एक ब्लाइंड यानी कि एक तरफ से बंद साइनस ट्रैक है। इसके बाद हमारे पास में अगली रिपोर्ट है, there is evidence of external opening at right gluteal region from which there is a track of approx five centimetre in length is seen up to anal canal with internal fistulas, यानी कि जो ओपनिंग है वो आर पार है, opening at ten o'clock position, यानी कि जो ओपनिंग है वो टेन ओ क्लॉक पोजीशन पर है, यानी कि जो रास्ता है वो इस जगह पर है, यानी कि टेन ओ क्लॉक पोजीशन पर है और वो एक्सटीरियर है, और जो उसकी मोटाई है यानी कि जो विद है उसकी नौ एम एम की है, यानी कि जो रास्ता है ये नौ एम एम का है।
और यहाँ पर सूजन भी देखने को मिली है, यानी कि एडिमा भी देखने को मिला है। हमारे पास में ये लास्ट रिपोर्ट है, तो हम इसके डायरेक्ट इंप्रेशन को पढ़ते हैं, यानी कि इसके रिजल्ट को पढ़ते हैं। यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पेरी एनल एब्सेस, यानी कि इसमें फोड़ा है विद लो एनल फिस्टुला, साथ में इसमें पोस्टीरियर हाई एनल फिस्टुला भी है, यानी कि इसमें लो एनल फिस्टुला भी है और हाई एनल फिस्टुला भी है। तो ये दोनों क्या होते हैं पहले हम इसे समझ लेते हैं। तो यहाँ पर ये एनल कैनाल है, यानी कि जहाँ से मल पास होता है, ये यहाँ पर इसकी मसल्स हैं। यदि जो फिस्टुला है वो नीचे की तरफ होता है तो उसे हम कहते हैं लो एनल फिस्टुला। यदि जो फिस्टुला है वो ऊपर की तरफ होगा तो उसे हम कहते हैं हाई एनल फिस्टुला। तो इस मरीज को दोनों ही फिस्टुला है, साथ में उसमें फोड़ा भी है और यहाँ पर उसकी लोकेशन भी दी हुई है। तो आप इस रिपोर्ट को पढ़कर फिस्टुला की लोकेशन को भी अच्छे से जान पाएंगे।